वंदे मातरम मित्रू एक ऐसा छोटा सा उपाए मित्रू जिसे आप यदि अपने कारे में भरपूर मेनत कर रहे हैं और आपको उसका उचित लाब नहीं मिल रहा तो करे ये छोटा सा उपाए फिर देखे मालच में आप पर कैसे महरबान होती है और मालश्मी की किरपा आप पर कैसे बरसती है और आपका घर धन-धान से कैसे भर जाता है तो करना क्या है मित्रू प्रती दिन आप जब आटा गूते हैं तो एक आटे का पेड़ा अलग करें और उसमें थोड़ी सी हल्दी का पॉडर मिला लें जी हा मित्रू आटे का एक पेड़ा बनाएं उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला लें और इसे गाएं गव माता को आपने खिला देना है इस आटे के पेड़े को आपने प्रती दिन गव माता को खिलाना है यदि आप ऐसा नियमित करते हैं कि आटे के पेड़े में थोड़ा सा चुटकी भर हल्दी मिला कर गव माता को अपने हाथों से खिलाने लग परते हैं तो आपके रुके हुए कारे वेवसाय में रुकावर्ट, काड़ों में अरचन और आपको यदि जीवन में अपने मेहनत का पूरा लाव नहीं मिल रहा तो निश्चित रूप से आपके जीवन में आपको मेहनत का उचित लाव मिलना शुरू हो जाता है यदि आपने इस से कारे को किया तो जी हामी तो अच्छा दोस्तों अच्छे करम करते रहें अपने पुन्य करमों के खाते को बढ़ाते रहें इसी शुमंगल कामना के साथ मैं अजीद मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बंदे मातरा